नमस्कार, मैं Kumar Shyam. kisan andolan 2.0 एक बार फिर से दिल्ली के इर्द गिर्द पनप रहा है। प्रशासन और किसानों के बीच में झड़प देखी जा सकती है। आज बंद बुलाया गया है किसानों की तरफ से। तो कुल मिला के कहा जा सकता है कि मीडिया में, देश में kisan andolan की चर्चा है और कुछ लोग इसके खिलाफ हैं, कुछ लोग इसके पक्ष में हैं। तो हम किसी पक्ष में खड़े हों या किसी के खिलाफ बोलें या किसी को कोई संज्ञा दें, उससे पहले हमें मोटा मोटी तथ्यों पर नजर डाल लेनी चाहिए कि जो किसानों की मांग है वो कितनी जायज है, क्या मांग है। और अगर हम ठहर कर उस पर थोड़ी सी चर्चा कर लेंगे तो मैं समझता हूँ कि किसी भी मुद्दे पर अपनी राय रखने से पहले थोड़ा उसके बारे में जान लेना जरूरी है। और यही समझदारी कहती है और यही मैं समझता हूँ कि एक अच्छे आ, सोचने वाले व्यक्ति की पहचान होती है। हालांकि किसानों की अनेक मांगे हैं और मांगे जुड़ती जा रही है, लेकिन जो मुख्य मांगे हैं जिनको लेकर कुछ लोग उनकी आलोचना कर रहे हैं, कुछ लोग कहते हैं कि ये इम्प्लीमेंट की जा सकती है, कुछ लोग यूं ही किसान नाम देख के उसके पक्ष में बोल रहे हैं। मैं उस तरह का व्यक्ति नहीं हूं। जो पहले आंदोलन हुआ था उससे मेरी आस्था थी और आपको पता है कि मैं उसके पक्ष में बोल रहा था, वहां जाकर ग्राउंड रिपोर्टिंग भी की थी, वो अपना एक समय था। लेकिन अब जब अगर उनकी अब मांगे देखें जो किसान मांग कर रहे हैं, पहले वो जान लें कि मांगे क्या है। पहली मांग तो ये है कि एमएसपी है उसको एक कानूनी दर्जा मिले। दूसरी मांग ये है कि जो साठ वर्ष से अधिक का किसान है उसको मासिक रूप से दस हजार रुपए की पेंशन मिले। तीसरी मांग जो मोटा मोटी है वो ये कि जो खेती किसानी है उसको नरेगा में जोड़ा जाए। नरेगा के जो सौ दिन है साल में उसको दो सौ कर दिया जाए और नरेगा के अंदर जो दिन की दिहाड़ी है उसको सात सौ कर दिया जाए। किसान जो खेत में काम करता है उसको ही दरअसल नरेगा के अंदर जोड़ा जाए, उसको उन दिनों में गिना जाए। यानी किसान खेत में काम करेगा, उसकी दिहाड़ी सात सौ रुपये सरकार दे और उसको नरेगा में जोड़ा जाए और नरेगा के जो सौ दिन है उसको दो सौ कर दिया जाए। तो ये कुल मिलाकर मोटा मोटी मांग है। अब हम पहली मांग पर जाते हैं कि एमएसपी को कानूनी दर्जा दिया जाए। तो उससे पहले समझिए कि एमएसपी है क्या। एमएसपी दरअसल एक रेट है, यानी मिनिमम सपोर्ट प्राइस। इसका मतलब ये है कि सरकार किसानों को आश्वासन देती है कि आप जो फसल उगाएंगे वो बाजार में अगर बिकती है, खूब रुपए में बिकती है तो कोई दिक्कत नहीं है, राशि से कम में बिकती है तो सरकार आपको आश्वस्त करती है कि हम उसको एक फिक्स राशि पर खरीदेंगे, यानी मिनिमम आपको उसका वेतन देंगे। सरकार तेईस फसलें खरीदती है और हर साल वो लिस्ट जारी करती है हम इन इन फसलों को इन इन रुपयों पर खरीदेंगे, तो उसको एमएसपी कहते हैं। किसानों की मांग यह है कि एमएसपी को एक कानूनी दर्जा मिले। किन फसलों पर एमएसपी मिलेगी यह दरअसल सरकार ही तय करती है। और एमएसपी किस पर निर्भर करती है, कैसे तय होती है, उसमें किसान फसल बोते वक्त कितना रुपया खर्चा करता है, किसान उसमें जो मेहनत करता है उसकी दिहाड़ी जोड़ी जाती है, और जो जमीन पर खेती की जाती है उस पर अगर कोई और काम होता तो कितना उस ज़मीन का किराया होता वो भी उस एमएसपी में जोड़ा जाता है। तो ऐसे करके एक राशि बनती है एक फसल की। वो मिनिमम सपोर्ट प्राइस सरकार आश्वासन देती है कि किसान की फसल नहीं बिकती है तो सरकार खरीदेगी, ये आश्वासन है। किसानों की मांग ये है कि इसको कानूनी दर्जा मिले और एमएसपी पर खरीद हो, लेकिन टेक्निकल दिक्कत ये है कि अब संसद सत्र है वो समाप्त हो चुका है, अब चुनाव ही होंगे। अब तो सरकार सत्र भी नहीं बुला सकती है कानून बनाने के लिए। तो सरकार चाहे भी तो अब कानून नहीं बना सकती है, क्योंकि 24 के चुनाव के बाद में ही संसद चलेगी। तो तकनीकी रूप से भी ये संभव नहीं है। दूसरा संभव क्यों नहीं है मैं आगे बताऊंगा, वो चीजें आपको स्पष्ट हो जाएंगी। अब एमएसपी में एक बात जोड़ देता हूं कि अगर गेहूं को या चावल को या जो भी फसल है उसको अगर अधिक दामों पर सरकार खरीदती है तो सरकार क्या करेगी उस फसल का? सरकार हम तक पहुंचाएगी, वो सरकार कंपनियों को बेचेगी। तो उससे क्या है, जब किसी भी चीज़ का दाम बढ़ता है तो बाजार के अंदर उससे जुड़ी हुई चीज़ों का मूल्य भी बढ़ता है। अब अगर सरकार कम में खरीदती है तो निश्चित रूप से जो चीज़ें हैं उनका दाम कम होगा। अगर सरकार उसको बड़े दामों पर खरीदती है तो बाजार के अंदर महंगाई बढ़ेगी। तो सिंपल सा एक मेथड है और मैं बार बार इसका उदाहरण आपको देता हूं कि जब हम कुछ त्यागते हैं तब ही हमें उसका फल मिलता है। हम कहते हैं कि इधर हमारी फसल भी बड़े दामों पर खरीदी जाए और बाजार से जब हम ब्रेड खरीदने जाएं, उस आटे से संबंधित कोई चीज खरीदने जाएं तो उसके दाम कम हो। ये कैसे संभव है? अगर आप अपना कच्चा माल जब आप बड़े दामों पर बेचते हैं तो उससे जुड़ी हुई जो चीज़ें हैं वो कम दामों पर कैसे मिलेगी? चीज़ें महंगी होगी ना। ये तो बाजार का एक सिंपल सा नियम है, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। अब जो दूसरी मांग है उसको आप बारीकी से समझिए कि जो किसान बुजुर्ग हैं, 60 से अधिक उनकी आयु है, उनको मासिक रूप से दस हजार रुपए की पेंशन मिलनी चाहिए। मतलब कमाल है, दस हजार रुपए की पेंशन। हालांकि बुजुर्गों को पेंशन वैसे भी मिलती ही है, लेकिन जो किसान है, किसान पृष्ठभूमि के हैं, उनको दस हजार रुपए की पेंशन। मुझे ये गणित समझ में नहीं आ रहा। आप सोचिए कि अगर देश के अंदर दो करोड़ किसान भी उस स्लिप में आते हैं, साठ वर्ष की आयु जिनकी अधिक है, उनको अगर दस हजार रुपए की राशि हम उनको दें और सालाना जो जोड़ बैठता है वो करीब करीब दो लाख चालीस हजार करोड़ रुपए के आसपास बैठता है। कितनी ज्यादा राशि हो जाती है ये। अब मैं आपको एक आंकड़ा बताता हूँ। जो भारत का कुल बजट है वो 45 लाख करोड़ रुपए है। ये दरअसल 6% ज्यादा है उससे जो सरकार साल में कमाती है, यानी सरकार जितना कमाती है उससे 6% ज्यादा खर्च करती है, और ज्यादा जब खर्च करेंगे तो वो कर्ज ही होगा दरअसल। तो 45 लाख करोड़ रुपए सरकार खर्च करती है, कमाती उससे 6% कम है। अब जो किसानों की मांगे हैं, जितनी भी ये जो 3-4 मांगे हैं, इनको अगर कंप्लीट करें तो सरकार को इस 45 लाख में 35 लाख करोड़ रुपए और देने होंगे। देश का कुल बजट ही 45 लाख करोड़ रुपए है।
और इन मांगों को अगर इम्प्लीमेंट किया जाए तो 35 लाख करोड़ रुपए और देने होंगे। ये जो आंकड़ा है, ये जो राशि है और ये जो मांग है, क्या इनको कंप्लीट करना बस की बात है? क्या ये संभव हो पाता है? जो भी गणित के जानकार हैं, जो कृषि को समझते हैं, जो इस व्यवसाय के व्याकरण को समझते हैं, वो हमारा ज्ञानार्जन करें कि ये कैसे संभव है। वो लोग बताएं कि अगर हर एक किसान जो 60 वर्ष की आयु से अधिक है उसको अगर दस हजार रुपये दिए जाएं तो कितनी राशि होती है और सरकार कैसे वहन कर पाएगी? क्या उनके पास वो रोड मैप है? वो हमारे सामने रखें। हम हर एक प्रश्न को अन्नदाता है, अन्न उगाते हैं, इस लहर में आप उड़ा नहीं सकते हैं। जो सवाल हैं, जो जायज़ हैं, जिनके पीछे तर्क हैं, उन पर आप तार्किक बात करें। ये जो राशि है 36 लाख करोड़ रुपए की जो अतिरिक्त जुड़ रही है, ये कहाँ से आएगी? सरकार कहाँ से वहन करेगी? मैं सिर्फ बीजेपी की बात नहीं कर रहा, जो भी सत्ता में सरकार हो वो कैसे वहन कर पाएगी? इसका हमारे पास एक रोड मैप तो होना चाहिए ना। जो समाज शास्त्री हैं, जो कृषि विज्ञानी हैं, वो बताएं हमें, जो किसान नेता हैं वो बताएं। और अन्नदाता है, अवश्य वो खेत में हाड़ तोड़ मेहनत करते हैं, वो अन्न उगाते हैं, तो वो क्या एहसान कर रहे हैं? ये भी समझने वाली बात है। वो जो अन्न उगाते हैं, वो फसल जब आप बाजार में लेके जाते हैं तो आप फ्री दे के नहीं आते हैं, आप उसकी एवज में एक मूल्य लेते हैं, आप बेचते हैं उसको, उसका आपको मूल्य मिलता है। आप जो सेवा कर रहे हैं वो समाज सेवा नहीं है, आपका एक प्रोफेशन है कृषि, आप किसान हैं और जितना आपका योगदान है, जैसे मैं किसान का बेटा हूँ, मेरी माँ बाप, मेरा जो पूरा परिवार है वो कृषि करता है और हम जो खेत में बोते हैं वो मैं किसी और पर एहसान नहीं करता हूँ, वो हमारा जीविकोपार्जन है, क्योंकि हमको भूख लगती है, हम कोई समाज सेवा नहीं कर रहे हैं। हमारा पेट होता है, हमें भूख लगती है, इसलिए काम करना पड़ता है। काम करते हैं कृषि, हम उगाते हैं, क्योंकि देश हम सबके समन्वय से चलता है, सबके अपने अपने स्तर पर अपने अपने मोर्चों पर काम करने से चलता है। क्या मैं सरकार से ये मांग कर सकता हूँ एज ए यूट्यूबर कि सरकार कम से कम न्यूनतम व्यूअरशिप डिसाइड करे? मेरे वीडियोस पर व्यूज़ कम आते हैं तो सरकार ये मेरी मांग कंप्लीट करें कि कम से कम लाख व्यूज़ आने चाहिए। व्यूज़ भी नहीं आए तो कम से कम मुझे मिनिमम सपोर्ट प्राइस दे कि मुझे एक लाख रुपए महीने के दे। अगर जनता नहीं देती है तो सरकार दे। क्या ये मैं कह सकता हूँ? क्योंकि मैं सूचना दाता हूँ। अगर किसान अन्नदाता है तो मैं सूचना दाता हूँ, और सूचना दाता के तहत मेरा अधिकार है कि सरकार मुझे, मैं जो आप पे एहसान कर रहा हूँ उसकी एवज में मुझे कुछ दे, और मैं जब साठ वर्ष की अधिक की आयु का हो जाऊँ तो मुझे दस हजार रुपये दे, क्योंकि मैंने आपको यूट्यूब पर वीडियो बना के आप पे एहसान किया है। तो देखिए दोस्तों, इस बात को समझिए कि किसान जब अन्न उगाता है तो उस अन्न का मूल्य लेता है। और मैं इस बात को समझता हूँ कि जो भी कल्याणकारी सरकारें होती है, जो भी व्यवस्था होती है, जो कोई डूबता होता है उसको उबारने के लिए कुछ स्कीमें लेके आती है, उसको सहायता करने के लिए, उसके काम को और बढ़ोतरी के लिए सरकार अतिरिक्त सहयोग करती है। मैं उन तमाम व्यवस्थाओं में यकीन करता हूं और ऐसा होना ही चाहिए। लेकिन एक मांग की एक लिमिट होती है, एक तर्क होता है किसी मांग के पीछे। आप क्या मांग रहे हैं वो संभव ही नहीं हो पूरा करना, उस मांग का क्या महत्व है? क्या डॉक्टर ये कह सकता है कि मेरी मिनिमम जो कंसल्टिंग फीस है वो हजार रुपये फिक्स कर दीजिए क्योंकि मैं जीवन दाता हूँ। अगर कोई मरीज वहन नहीं कर पाता है तो सरकार दे। क्या इस तरह से व्यवस्थाएं चल सकती है? इस बात को समझना जरूरी है। अन्नदाता है, अन्न का वो रुपया लेता है। हम अन्न उगाते हैं, अन्न हमारा प्रोडक्ट है, उस प्रोडक्ट का पैसा मिलता है, रुपया मिलता है, कम ज्यादा मिलता है वो बहस अलग है, लेकिन मिलता है। आप फ्री नहीं देते हैं, ठीक है। मैं फ्री नहीं देता हूँ क्योंकि मैं भी किसान का बेटा हूँ। मैं जो आपको सूचनाएं दे रहा हूँ ये फ्री नहीं दे रहा हूँ, इसके पीछे भी मेरा अपना एक व्यवसाय है। तो इस बात को समझिए, मैं आप पर एहसान नहीं कर रहा हूँ, इस बात को आप समझिए, क्योंकि हर कोई अपने प्रोफेशन का जो पालन कर रहा है वो इस देश पर एहसान नहीं कर रहा है, क्योंकि उसका जन्म कुदरती कृपा नहीं है कि आप जन्मे तो हम खुशनसीब हैं कि हम धन्य हुए। नहीं, बिल्कुल नहीं है। आपको जीना है, आपका जीवन है, आपको पेट में भूख लगती है तो आप कमाते हैं, नहीं कमाएंगे तो भूख मरेंगे। सिंपल सा मेथड है, सिंपल सा एजेंडा है, सिंपल सा व्याकरण है, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन जो बॉर्डर पे जो किसान हैं, मैं उनको किसान ही कह रहा हूँ, लेकिन किसान अपने आप को क्या कह रहे हैं, आप एक एक करके वीडियोस देखेंगे तो आप समझ पाएंगे कि क्या ये वास्तव में किसान सीरियस मांगे लेके आए हैं या इस प्रोटेस्ट के पीछे कुछ और एजेंडा है। मैं कोई आरोप नहीं लगाऊंगा, किसान जो अपनी बात मीडिया के सामने कह रहे हैं वही मैं आपको बताना चाहता हूं। कुछ लोग कह रहे हैं कि हम खालिस्तान चाहते हैं,
ਤੂੰ ਅਸੀਂ ਉਹ- ਹੁਣ ਇਹ ਤੋਂ ਗਵਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਕੀ ਉਮੀਦ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ? ਸਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਕੋਈ ਉਮੀਦ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਅਸੀਂ ਆਜ਼ਾਦ ਪੰਜਾਬ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਂਝਾ ਪੰਜਾਬ।
कुछ लोग भिंडरावाले की टी शर्ट पहन के वो ध्वज लेके वहां पर आए हुए हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि मोदी का ग्राफ ऊपर बढ़ रहा है मंदिर की वजह से, उसको नीचे गिराना है क्योंकि हमारे पास टाइम बहुत कम बचा है। कुछ लोग मोदी को मारने की धमकी दे रहे हैं।
ਤੋੜਾਂਗੇ ਭਾਈ ਅੱਜ ਕਿੱਲਾ ਓਏ ਇਸਕੀ ਗੱਲ ਤੋੜਾਂਗਾ ਜੌਲੇ ਵਾਲਾ ਜੱਟ ਆਜਾ ਮੋਦੀ ਕੋਈ ਚੱਕਰ ਨਹੀਂ ਅੱਜ।
कुछ लोग कह रहे हैं कि हम मोदी को मुक्के से मारेंगे और पत्रकार खीखी करके हंस रहे हैं, उस बात का मजाक उड़ा रहे हैं, मतलब सम्मिलित होकर हंस रहे हैं। वो मोदी को मुक्के से मारने की बात कर रहा है, पत्रकार हंस रहा है। कुछ कह रहे हैं कि अंतर्राष्ट्रीय समुदाय हम पे ध्यान दे और हम इनसे मुक्त होना चाहते हैं, हम इनसे अलग होना चाहते हैं क्योंकि इन्होंने हम पर जुल्म किया है। किन्होंने? भारत ने।
अब तो बात ये है किसानों की, हम तो हम हमारी तो जो इंटरनेशनल बरादरी से बेनती है, हम लोग इन लोगों के साथ रहना ही नहीं चाहते। ये लोग जुल्म करते हैं हमारे से।
कुछ लोग ये कह रहे हैं कि हम तो पाकिस्तान से संधि कर लेंगे। तो इस तरह की बातें हो रही है, तो क्या ये किसानों की मांगे हैं या इसके पीछे 2024 से पहले एक रणनीतिक रूप से माहौल बनाने की कोशिश है? इस बात को समझना बहुत ज़रूरी है। और मैं किसी का अपमान नहीं करना चाहता, मैं किसी पर आरोप नहीं लगाना चाहता, लेकिन हमारे सामने जो तथ्य हैं, सबूत हैं, फैक्ट हैं, उनको हम नकार कैसे सकते हैं? और किसानों की जो मांगे हैं उनको आप सहज बुद्धि से भी पढ़ेंगे और उसका एक आंकड़ा बैठाएंगे तो क्या वह पूरी की जा सकती है? कोई भी नौवीं पास भी दसवीं पास भी कोई बच्चा है आप विद्यार्थी हैं, पढ़ने वाले हैं, आप एक सहज सचेत नागरिक हैं देश के, तो आप समझ पाएंगे और पूरी कर पाएंगे। तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के बता दीजिए कि सरकार इस तरह से इसको पूरा कर सकते हैं। मुझे नहीं समझ में आ रहा है, आप मुझे बता दीजिए, मैं आपकी बात पर विचार करूंगा, पढ़ूंगा। और मेरी बात अगर आपको ठीक लगी है तो आप इस वीडियो को फैला सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।